Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज मैं आप सभी को class 11th history से जो आपका फिफ्थ चैप्टर है Changing Cultural Traditions, इसकी इजी एक्सप्लेनेशन करवाने जा रहा हूं और आपको फ्री pdf notes भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो आप इंस्टा पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने मैंशनड है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको हमारे फ्री pdf notes को डाउनलोड करना है तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें, जो कि है class 11 ESP। यहाँ पे ही हम आपको pdf notes जो हैं वो अपलोड कर देंगे। और इसके अलावा हमारी वेबसाइट है W W W dot Eklavya study point dot com, वहाँ पे भी आपको notes, क्वेश्चन आंसर, क्विज, बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप वेबसाइट को भी ज़रूर विजिट करना। तो सबसे पहले आज का जो हमारा चैप्टर है Changing Cultural Traditions, तो इसके अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं? इसके अंदर हम ये देखेंगे कि Europe के अंदर जो है किस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, खासकर कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, जो Europe का कल्चर था वो कैसे उसमें बदलाव आया, लोगों में क्या चेंजेस आए, मतलब बेसिकली सोसाइटी के अंदर क्या चेंजेस आए, वो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं इस चैप्टर के अंदर। और टाइम पीरियड क्या है अपना, ये याद रखना, 14th to 17th century, इसके बीच में Europe में क्या-क्या हुआ, ठीक है, और किस तरीके से लोगों का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। ठीक है, एक तो होता है फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन, मान लो कोई मोटा था वो पतला हो गया। एक होता है कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन कि कोई मान लो किसी का कल्चर बहुत पिछड़ा हुआ था, एकदम वो अंधेरे में था, डार्क एज थी, और एकदम से फिर कुछ एनलाइटनमेंट जैसा कुछ होता है कि आपके अंदर कुछ नॉलेज आ जाती है, आपका कल्चर वापस से रिवाइव होता है। तो ऐसा ही कुछ हम पढ़ने जा रहे हैं आज के अपने इस चैप्टर के अंदर। तो ये जो 14 से लेके 17 सेंचुरी का जो टाइम था, इसको क्या कहा जाता है? रेनेसा पीरियड माना जाता है। रेनेसा नाम दिया गया है इसको, याद रखिएगा, ठीक है। और ये क्या है कि किस तरीके से मिडेवल Europe से मॉडर्न Europe में जो ट्रांजिशन हो रहा था उसके बीच का जो टाइम है वो रेनेसा पीरियड है हमारा। और इस टाइम पे हुआ क्या था, एक तो आपका जो आर्ट होता है, आर्ट एंड कल्चर, वो रिवाइव हुआ, और भाई literature आपका रिवाइव हुआ, फिलॉसफी रिवाइव हुई, जो पहले के जो कुछ फिलोसफर्स थे उनसे इंस्पायर होकर नए फिलोसफर्स आए। फिर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ। तो रेनेसा पीरियड के अंदर बेसिकली ये 3 से 4 टॉपिक्स के अंदर डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है। और ये चारों चीज़ें हम कहाँ से इंस्पायर्ड थे, जो यूरोपियंस थे वो थे ग्रीक और रोमन लोगों से। जो एंशिएंट ग्रीक और रोमन लोग थे, क्लासिकल कुछ फिलोसफर्स थे, जो पहले के आर्टिस्ट थे, उनसे इंस्पायर होकर नए आर्टिस्ट लोगों ने ये सारी चीज़ों को दोबारा से रिवाइव किया। तो जो हमारा टॉपिक है वो भी कुछ इसी तरीके से है, revival of Italian cities. So Italy के बारे में मैं आपको अभी तक पढ़ा रहा हूं, तो अब हम ये पढ़ने जाएंगे कि भाई इटालियन सिटीज जो थी उनका रिवाइवल कैसे हुआ।
तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इटली जिसका यूनिफिकेशन नहीं हुआ था उससे पहले वो बहुत सारे स्टेट्स में बटा हुआ था, बहुत सारे किंगडम्स में बटा हुआ था, फिर जाके इटली का यूनिफिकेशन होता है। तो इटली के अंदर ही क्यों ये सारा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, और हम इस चैप्टर में बेसिकली इटली को ही अपना सेंटर मानेंगे फोकस का, क्योंकि इटली के अंदर से ही ज़्यादा से ज़्यादा आर्टिस्ट, ज़्यादा से ज़्यादा फिलोसफर्स देखने को मिलते हैं और इटली का ही आर्किटेक्चर बहुत ज़्यादा फेमस हुआ। सो, मैं आपको एक पीछे का बैकग्राउंड समझाने की कोशिश करता हूँ। सो, मैंने आपको याद हो रोमन एम्पायर का डिक्लाइन हो गया था, ये हम पढ़ चुके थे। तो after the fall of the western Roman Empire, Italian cities lost their earlier importance in politics and culture. जैसे ही रोमन एम्पायर जो वेस्टर्न साइड वाला था वो जब उसका फॉल होता है तो ज़्यादातर जो इटालियन सिटीज थी वो अपनी वैल्यू खो बैठती हैं, जो उनकी इंपॉर्टेंस थी वो कम हो गई। किस चीज़ में? पॉलिटिक्स में और कल्चर में। और ये डिक्लाइन क्यों हुआ? This decline occurred because there was no unified government across Italy, क्योंकि इटली के अंदर कोई एक यूनिफाइड गवर्नमेंट नहीं थी। इटली जो है वो टुकड़ों में बटा हुआ था, ठीक है, तो कोई भी गवर्नमेंट नहीं थी, इस वजह से ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंस इटली को नहीं दे रहा था। रोम नाम की जो सिटी है वहां पे क्या था, जो पोप होते थे, मैंने आपको बताया था बहुत बड़े ऑफिशियल होते हैं ये चर्च के। So the pope in Rome although a religious leader, देखो हमने अभी तक पोप को रिलीजियस लीडर से ही जोड़ के देखा है कि भाई ये चर्च का बंदा होता है। सो पोप जो है ऑल्दो एक रिलीजियस लीडर था, lacked strong political power at that time, उसके पास भी पॉलिटिकल पावर नहीं थी उस टाइम पे, पोप के पास भी पावर ज्यादा नहीं थी। अब आगे देखते हैं changes in the broader European context. अब थोड़ा सा हम ब्रॉडर वे में देखेंगे Europe के अंदर क्या चल रहा है। वेस्टर्न Europe जो है उसमें बहुत ज्यादा चेंजेस हो रहे हैं। होता क्या है कि भाई किस तरीके से shaping itself through feudal relationships and gaining unity under the Catholic church. होता क्या है भाई वेस्टर्न Europe में जो चर्च है वो मेन है पावर का सेंटर, और चर्च की वजह से जो ये वेस्टर्न Europe है उसमें एक यूनिटी आ रही है, मेन रीजन है चर्च। फिर जो ईस्टर्न वाला Europe है, वेस्टर्न में याद रखना चर्च का रोल था, ईस्टर्न Europe में क्या चल रहा है, was under the influence of the Byzantine Empire. Eastern Europe में क्या है भाई, जो ईस्टर्न Europe है वहां पे बाइजेंटाइन एम्पायर जो है उसका रूल चल रहा था। अभी हम की इटली की बात नहीं कर रहे हैं, हम पूरा ब्रॉडर कंटेक्स्ट में Europe की बात कर रहे हैं। फिर है which continued the traditions of the Roman Empire in a new form. So Byzantine Empire भी क्या था, रोमन एम्पायर से ही इन्फ्लुएंस था, उनके जो ट्रेडिशंस हैं, जो उनके कल्चर है, उन्हीं को ही आगे कंटिन्यू किया ईस्टर्न Europe में।
फिर उसके बाद है, अगर हम बात करें वेस्ट एशिया की, so in Western Asia and North Africa Islam was rising. अब ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखने की है, जो एशिया का वेस्टर्न वाला हिस्सा है, एक तो ईस्ट एशिया है जहाँ पर अपना वो साउथ ईस्ट एशिया वगैरह हो जाता है, ठीक है, जापान वगैरह, या फिर इसके अलावा हमारे थाईलैंड, सिंगापुर वगैरह, वो सब तो ईस्टर्न वाला है, साउथ ईस्ट वाला। लेकिन आप अगर वेस्टर्न एशिया की तरफ जाओगे और अफ्रीका के ऊपर की साइड जाओगे तो ज़्यादातर इस्लामिक कंट्रीज आपको वहीं देखने को मिलेंगी। सो इस एरिया में इस्लाम जो है वो राइज हो रहा था और उसका कल्चरल इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा था भाई इस्लाम का, याद रखिएगा। सो इस तरीके से होता क्या है, ये सारी चीज़ें हो रही थी, तो कहीं ना कहीं इसी की वजह से इटालियन सिटीज़ जो है उनका भी रिवाइवल होने का टाइम आ चुका था, क्योंकि बहुत ज़्यादा चेंजेस हो रहे थे आसपास और इटली में ट्रेड बहुत होता था, तो ट्रेड ज़्यादा होगा तो इधर उधर का कल्चर इटली की तरफ आएगा ज़्यादातर, ठीक है। और जब कल्चरल एक्सचेंज होगा तो लोग कुछ तो सीखेंगे, इधर उधर का ज्ञान आएगा। अब हम पढ़ेंगे ग्रोथ ऑफ इटालियन टाउन्स। अब हम एक्चुअली में अंदर घुसेंगे इटली के कि आखिर किस तरीके से उनके टाउन्स का ग्रोथ होती है। सबसे पहला है एक्सपेंशन ऑफ ट्रेड। जो ट्रेड होता है जिसको हम व्यापार कहते हैं, कैसे trade routes between the Byzantine Empire and Islamic countries were expanding. जो बाइजेंटाइन एम्पायर है और जो इस्लामिक कंट्रीज है वो आपस में ट्रेड कर रही थी, उनके रूट्स एक्सपेंड होते ही जा रहे थे। So which helped revived Italian port towns along the coast. So Italian जो पोर्ट टाउन्स थे, देखो मान लो ये इटली है तो इसके जो कोस्टल एरियाज हैं वहां पे पोर्ट होते हैं, क्योंकि भाई देखो ट्रेड वगैरह तो पोर्ट से ही होगा ना, तो पोर्ट वगैरह के जो टाउन्स थे वो कहीं ना कहीं रिवाइव होने लगे। इसके अलावा the Mongol Empire's expansion from the twelfth century open up the Silk Route for the trade with China, further connecting Italy to Asia. तो अब मंगोल्स जो थे वो भी सिल्क रूट के थ्रू जो है ट्रेड वगैरह करने आ रहे थे इस साइड। तो ये क्या है, सिल्क रूट की वजह से भी वहां का कल्चर इधर आने लगा, वहां की नॉलेज इधर आने लगी। फिर है Italian towns gained importance as trade with Western European countries also increased. अब क्या है, जब वेस्टर्न Europe की कंट्रीज के साथ ट्रेड और ज्यादा बढ़ जाता है तो इटालियन टाउन्स जो थे उनकी इंपॉर्टेंस और बढ़ जाएगी ना, क्योंकि वो ट्रेड रूट पे पड़ता है इटली एकदम। फिर है making Italy a hub for goods and cultural exchange. अब इटली क्या है, एक हब बन गया भाई, ये इटली है, एशिया में जाना है तो इटली के पोर्ट से होके जाओ, वेस्टर्न Europe में जाना है तो इटली से होते हुए जाओ। तो इटली एक सेंटर बन गया, एक हब बन गया जहां पे लोग आते थे, बातें करते थे, ट्रेड करते थे। तो ये एक ईस्ट और वेस्ट की दुनिया के बीच का ब्रिज बन गया और ज्यादा से ज्यादा लोग इधर इटली में आने लगे। अब हम देखेंगे Italian towns as independent city states. अब होता क्या था, इटली जब तक यूनिफाइड नहीं था तो वहां पे सिटी स्टेट्स का सिस्टम चलता था। सिटी स्टेट्स क्या होता है ये भी मैं आपको समझाऊंगा। तो आप देखो, Unlike before, Italian towns begin to function more independently rather than as parts of a large empire. अब इटालियन जो टाउन्स थे वो किसी एम्पायर का पार्ट नहीं थे। इटली के जो टाउन्स थे वो थोड़ा इंडिपेंडेंट हो गए, और ये जो सिटी स्टेट्स होते थे, जो ये टाउन्स थे, बड़े-बड़े जो सिटी स्टेट्स थे, ये सेल्फ गवर्निंग होते थे, यानी कि ये अपनी गवर्नमेंट को खुद चलाते थे, कोई बाहर का बंदा आके नहीं चलाता था। With some like Florence and Venice operating as republics. और फ्लोरेंस और वेनिस जो है वो रिपब्लिक की तरह काम करते थे। कुछ कुछ जगह पे रिपब्लिक भी था जहां पे लोग इलेक्ट कर रहे हैं। फिर उसके बाद क्या है, देखो भाई सिटी स्टेट का मीनिंग आपको समझाता हूं, आपकी बुक में नहीं दिया हुआ, लेकिन आपको मीनिंग पता होना चाहिए अगर आया है। So a city state is an independent, सबसे पहले तो ये जो सिटी स्टेट जो जगह होगी वो इंडिपेंडेंट होगी, सोवेन सिटी होगी, यानी कि उसके ऊपर अपना खुद का राइट है गवर्न करने का, कोई बाहर का बंदा आके गवर्न नहीं करेगा। और होगा क्या कि भाई उसकी एक पूरी टेरिटरी होगी, unlike a larger nation state. होगा क्या भाई, सिटी स्टेट जो होगा वो एक सिंगल अर्बन सेंटर होगा with its own government and own political system. Simple सी बात है, एक एरिया है, ये सिटी स्टेट है, यहाँ की खुद की एक गवर्नमेंट होगी, बाहर का कोई बंदा इंटरफेयर नहीं करेगा, ये खुद को खुद गवर्न करेगा, बस दैट्स कॉल्ड सिटी स्टेट, और इसकी एक अपनी टेरिटरी होगी। अब हम बात करते हैं Florence and Venice as key city states. Florence and Venice का नाम बहुत ज्यादा फेमस है जब हम इटली की बात करते हैं तो। फ्लोरेंस एंड वेनिस एमर्ज, ये एमर्जिंग टाउन्स थे भाई, ये मतलब बहुत ज्यादा फेमस हो गए आगे चल के। So they emerged as prominent republics, meaning they were governed by elected leaders, यानी कि जो वहां पे लीडर होते थे वो इलेक्ट होते थे, वो कोई राजा महाराजा नहीं होते थे, ठीक है। और वहां पे कोई मोनार्क नहीं होता था भाई, वहां पे कोई फ्यूडल लॉर्ड्स, मोनार्क, फ्यूडलिज्म वगैरह नहीं था, वहां पे प्रॉपर एक इलेक्टेड गवर्नमेंट काम कर रही थी। फ्लोरेंस और वेनिस। वेनिस का नाम आप सभी ने सुना होगा। वेनिस में भाई नाव वगैरह चलती है। एक गाना याद आ रहा है मुझे, दिमाग से उतर रहा है, पीके मूवी में था कि बिन कुछ कहे चल दो चार कदम, उसमें भी वेनिस सिटी का ही पूरा सीन है। बहुत मूवीज में आपने वेनिस सिटी देखी होगी जहां पे पूरा इस तरीके से एकदम आप देखोगे झीलों का शहर कहा जाता है उसको, वेनिस। वहां पे नाव नाव चलती है सिर्फ। तो वेनिस क्या है, एक बहुत ज्यादा मैरीटाइम ट्रेड और स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे था, यानी कि वहां पे आसपास पानी ही पानी है, तो जो भी ट्रेड वगैरह करना चाहता है वो वेनिस में आसानी से आ सकता था। सो फ्लोरेंस जो है वो फेमस था for its art, banking and culture. Florence का कल्चर बहुत ज्यादा रिच था, वहां का आर्ट बहुत ज्यादा रिच था, वहां का बैंकिंग सिस्टम बहुत ज्यादा अच्छा था। तो वेनिस और फ्लोरेंस ये दो ऐसी सिटीज हैं जो बहुत ज्यादा डेवलप हुई। फिर है Venice and Genoa's unique political and social structure. अब हम थोड़ा सा सोशल स्ट्रक्चर के बारे में बात करने जा रहे हैं, तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए भाई, जो सिटीज हैं like Venice and Genoa stood out because द क्लर्जी, यानी कि जो आपको याद है क्लर्जी फर्स्ट ऑर्डर, जो पादरी होते थे, जो फादर साहब होते हैं, ठीक है, चर्च में होता क्या है, द क्लर्जी जो रिलीजियस लीडर्स होते थे, एंड फ्यूडल लॉर्ड्स, जो लॉर्ड्स मैंने आपको पढ़ाया था Three Orders में, और वो क्या थे, did not dominate political power, ठीक है, इनके पास पॉलिटिकल पावर नहीं थी, ये वेनिस वगैरह में इनके पास पावर नहीं थी, याद रखना, ठीक है। और फिर होता क्या है, instead wealthy merchants and bankers played an active role in governing the cities. इन शहरों में ज्यादातर पावर इसके पास थी जो वेल्दी मर्चेंट्स होते थे, जो बहुत पैसे वाले लोग होते थे, जो बैंकर्स होते थे। So this governance by merchants encouraged ideas of civic participation and individual rights. तो जब ये, ये लोग रूल करते हैं, मर्चेंट्स जो बहुत पैसे वाले हैं, ये इन्फ्लुएंस कर रहे हैं गवर्नमेंट को, मतलब, तो इससे क्या होता है, सिटीजन्स के भी कुछ राइट्स होने चाहिए, सिटीजन्स के पास में भी कुछ पार्टिसिपेशन का वो होना चाहिए एक ऑप्शन। तो इस तरीके से एक सिटीजनशिप का जो कॉन्सेप्ट है वो यहीं से आता है कि भाई सिटीजन्स को भी कुछ समझो, सिटीजन्स को भी कुछ पावर वगैरह दो, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं strong sense of citizenship and civic pride. Citizenship को लेकर अब बातें यहाँ पे चलती हैं। The idea of being a citizen became central to the identity of people in this towns. ये जो टाउन्स होते थे, ठीक है, जो फ्लोरेंस, वेनिस, यहाँ के लोगों को अपनी वहाँ की सिटीजनशिप को लेकर बहुत प्राउड फील होता था। Despite sometimes being ruled by military leaders who enforced strict control, the people felt pride in their status as citizens. बेशक उस जगह पर कभी-कभी क्या होता था, मिलिट्री लीडर्स आते थे जो जबरदस्ती उस पूरे देश को या इस सिटी स्टेट को कंट्रोल कर लेते थे, बट फिर भी वहां के लोग जो हैं अपने आप को वहां का सिटीजन बताने में बहुत गर्व महसूस करते थे, बहुत प्राइड महसूस करते थे। प्राउडली वो कहते थे we are citizens of Venice, we are citizens of Florence. So ये जो सिटीजनशिप की सेंस है और जो सिविक प्राइड है, जो गर्व है, was foundational in establishing a unique cultural and political identity in Italian towns. ये इटालियन टाउन्स में बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा था और बाकी के Europe में ऐसा नहीं हो रहा था। आप पूछते हो ना इटली में ही रेनेसा क्यों हुआ, इटली में ही सारी चीजें क्यों हुई, तो दैट वाज द रीजन। बाकी टाइम Europe में अलग-अलग जगहों पर क्या चल रहा था, बट इटली में कुछ अलग चल रहा था। अब हम पढ़ेंगे यूनिवर्सिटीज एंड ह्यूमैनिज्म। यूनिवर्सिटी क्या होता है आप सभी को पता होगा, like Delhi university, Nalanda university, BHU, आपने बहुत नाम सुने होंगे, ठीक है, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस जिसके अंडर आते हैं। तो हम समझेंगे इटली में भी कुछ यूनिवर्सिटीज वगैरह खुलती हैं, यूनिवर्सिटीज इन इटली। तो इसमें क्या है, आइए मैं आपको बताता हूं।
तो देखो भाई, स्टार्टिंग में the first European universities were founded in Italian towns. Europe की शुरुआती जो यूनिवर्सिटीज हैं वो इटली में एस्टेब्लिश हुई थी। Universities like Padua and Bologna, ठीक है, established by the 11th century. 11th century में पैर, जो पैडुआ है वहां पे यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश किया गया, यानी कि पैडुआ यूनिवर्सिटी। फिर है बोलोग्ना यूनिवर्सिटी, 11th century में बना दिया था इन्हें। और ये यूनिवर्सिटीज किस लिए फेमस थी? अपनी लीगल स्टडीज के लिए, अपनी लॉ की स्टडी के लिए। यहाँ पे लोग लॉ पढ़ने जाते थे, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ लॉ स्टडीज। अब लॉ की स्टडी इंपॉर्टेंट क्यों होती है? क्योंकि Italian cities focused heavily on commerce. Italian cities में ज्यादातर ट्रेड एंड कॉमर्स होता था, और होता क्या है, जब ट्रेड कॉमर्स ज्यादा होगा तो लॉयर्स की भी डिमांड होगी, नोटरीज की भी डिमांड होगी, जो कि क्या करेंगे, रिकॉर्ड कीपर लोग होते हैं, है ना, जो ज्यादा पढ़े लिखे होते हैं, जिनको लॉ के बारे में पता हो, ट्रेड वगैरह से रिलेटेड हिसाब किताब रख सकें। तो that's why law studies were important in Italian towns. So these professionals were essential for drafting, interpreting rules and contract. जो ट्रेड होता था, जो कॉन्ट्रैक्ट होता था, उसको अच्छे से समझाना वो काम इन्हीं का होता था, उसको ड्राफ्ट करना, उसको बनाना, ये काम इन्हीं का होता था। तो इस वजह से ही जो ट्रेड है वो बहुत बड़े स्केल पर हो पाया। Law was a popular field of study. तो इटली में लॉ को बहुत पॉपुलर माना गया था, भाई लॉ की स्टडी हर कोई करना चाहता था। तो ये क्या है, रोमन कल्चर के टाइम से भी ये लॉ बहुत ज़्यादा फेमस था। To support the commercial needs of these societies. तो क्योंकि जो कॉमर्स एंड ट्रेड होता है वहाँ एक लॉयर की भी जरूरत पड़ती है, कभी पंगा ना हो जाए। अगला टॉपिक है influence of Francesco Petrarch. Francesco Petrarch जो थे वो एक बहुत ही इन्फ्लुएंशियल फिगर है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है ये, याद रखना। बिलीव that, ये ऐसा मानते थे कि ancient civilization could be best understood through a direct reading of Greek and Roman text. ये कहते हैं जो हमारी पुरानी सिविलाइजेशंस थी, जो हमारे पूर्वज थे, वो बहुत बेस्ट थे, और उनके बारे में अगर हमें जानना है तो हम ग्रीक और रोमन टेक्स्ट को पढ़ के जान सकते हैं। बहुत रिच नॉलेज भरी पड़ी है हमारे पूर्वजों के पास। सो ये जो फ्रांसिस्को, ठीक है, फ्रांसिस्को पेट्रार्क थे, वो फोकस करते हैं the value of closely studying ancient authors. ये कहते हैं जो पुराने ऑथर्स होते हैं उनको अच्छे से पढ़ लो, अपने पूर्वजों ने जो जो लिखा है। तो भाई ये क्या है, sparking interest in subjects beyond religious teachings. ये कहते हैं भाई चर्च से और अपने रिलीजन से बाहर निकलो, नॉलेज बढ़ाओ अपनी, और जो अपने पहले के पूर्वज थे उनसे कुछ सीखो, वो क्या करते थे। So the nineteenth century historians later named this culture humanism. तो जो बाद के जो हिस्टोरियंस हुए उन्होंने इस कल्चर को ह्यूमनिज्म का नाम दिया। कौन सा कल्चर? कि अपने पूर्वजों से कुछ सीखो, क्लासिक चीजों को मॉडर्न में अपनाओ, उनसे कुछ इंस्पायर होके कुछ करो, ठीक है, अपना डेवलपमेंट करो, ह्यूमन अपने आप को आगे बढ़ाए, जब ही हमारा बेटरमेंट होगा। That is called humanism.
सो, आपको मैंने बैकग्राउंड बता दिया है कि ह्यूमैनिज्म होता क्या है। अब ह्यूमैनिज्म का पूरा टॉपिक दिया हुआ है भाई, तो इसको हम समझते हैं। सो, जो मिडल Europe था, मिडल एज का, मिडिवल टाइम का Europe था, ह्यूमैनिज्म क्या है? एक कल्चरल और इंटेलेक्चुअल मूवमेंट था। ये एक ऐसा मूवमेंट था जहां हर कोई चाहता था सभी बंदे आगे बढ़ें, सभी बड़ी बड़ी चीज़ों को अचीव करें, और लेकिन इंस्पिरेशन अपने पूर्वजों से, अपने जो पहले के जो क्लासिकल ऑथर्स हैं उनको पढ़ के, उनकी नॉलेज को पढ़कर, जो ग्रीक एंड रोमन ऑथर्स हैं उनसे पढ़ो। सो ह्यूमैनिस्ट लोग वो होते हैं जो ह्यूमैनिज्म को सपोर्ट करते थे। Humanist believe that humans were capable of great achievements. Humanist लोग ये मानते हैं हम जो ह्यूमंस हैं वो कुछ भी अचीव कर सकते हैं, हम हर चीज के लिए केपेबल हैं, ठीक है, एंड हम कुछ भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं दुनिया में अगर हम पढ़ते हैं और उसका रीजन हमें पता है। अंधविश्वास पे मत चलो, ह्यूमैनिस्ट लोग ये मानते हैं। क्वेश्चन मार्क उठाओ कुछ भी अगर मन में डाउट है तो, ठीक है। उन्होंने क्या करा ह्यूमैनिस्ट लोगों ने, वो एंशिएंट ग्रीक और रोमन टेक्स्ट को पढ़ने गए, है ना। वो कहते हैं जो हमारे पूर्वज लिखते थे ना, उस नॉलेज को पढ़ो और उस नॉलेज से इंस्पायर होकर आज की डेट में कुछ नया करो। और उस नॉलेज में क्या क्या आता है, फिलॉसफी आती है, एथिक्स आता है, आर्ट एंड कल्चर आता है। तो इससे क्या होता है, ह्यूमन पोटेंशियल और क्रिएटिविटी का भी पता लगेगा, कितना बंदा फिलोसफिकल है, कितना बंदा एथिकल है और कितना बंदा आर्टिस्ट है। ये दो तीन चीजें मिलकर ही तो इंसान को बेटर बनाती हैं। तो आप जब इनको पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा आपके अंदर कितना पोटेंशियल है। एग्जाम्पल आ गया भाई, एग्जाम्पल बताता हूं। One prominent figure in early humanism was Francesco Petrarch. एक नाम आया था ना अभी पीछे, ये बहुत फेमस है ह्यूमैनिज्म की उस चीज को आगे बढ़ाने के लिए। ये एक इटालियन स्कॉलर थे और एक पोएट भी थे। He spent much of his life studying ancient text. उन्होंने अपनी बहुत जिंदगी का टाइम दिया है पुराने पुराने टेक्स्ट को पढ़ने और समझने में, और उन्होंने आर्ग्यू किया कि that learning from these classical works could lead to a more virtuous and fulfilling life. वो कहते हैं अगर आप ये पुराने पुराने टेक्स्ट को पढ़ोगे ना, आपको अपनी लाइफ में बहुत फायदा मिलेगा इसको पढ़ के। सो ही प्रमोटेड आइडियाज, उन्होंने कुछ आइडियाज को प्रमोट किया like improving one self and contributing to society, कि अपने आप को इंप्रूव करो, सोसाइटी में कुछ भाई योगदान दो, कंट्रीब्यूट करो, which were a departure from the strictly religious teachings of the Middle Ages that emphasize humility and obedience. ये कहते हैं कि जो चर्च कहता है वो मत मानो, कुछ भी कर रहे हो तो अपने मन से करो, और सिर्फ ये नहीं है कि चर्च ने कह दिया तो मान लिया, नो, अपना दिमाग का यूज करो, उसके बाद कुछ भी करो जो भी करना है, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल था ह्यूमैनिज्म का।
ह्यूमैनिस्ट स्कॉलर जो होते थे, अगर मैं आपको बताऊं, in the early fifteen century humanist refer to teachers. Humanist लोग आप ये भी मान सकते हो जो ह्यूमैनिज्म को पढ़ाते भी थे। यूनिवर्सिटी में ह्यूमैनिस्ट होते थे जो ह्यूमैनिज्म के टीचर होते थे, जो बहुत स्पेशलाइज्ड होते थे ग्रामर में, ठीक है, रेट्रिक्स में, पोएट्री में, history में और फिलोसफी के अंदर। फिलोसफी भी कैसी, मॉरल वाली, क्या सही क्या गलत, ये टीचर लोग जो होते थे वो पढ़ाते थे, वो बच्चों को समझाते थे यूनिवर्सिटीज़ में। फिर है जो वर्ड ह्यूमैनिटीज़ है, the word humanities derive from the Latin humanitas meaning culture. So humanities का मतलब ही यही होता है, जो कि एक लैटिन वर्ड है ह्यूमैनिटास मीन्स कल्चर। आप अपने पुराने कल्चर से सीख के आज का जो आपका कल्चर है उसको इम्प्रूव करो, डेवलपमेंट करो उसका, ठीक है। Focus on non religious subjects. Humanist लोगों का सबसे बड़ा फोकस ये रहता है कि आप रिलीजन से उठो और थोड़ा आगे बढ़ो, रिलीजन के बियॉन्ड जाकर कुछ सोचो यार। चर्च, पोप और रिलीजन, इसके बाहर भी दुनिया है। सो, सिर्फ रिलीजियस स्टडीज तक मत रहो, आप अपना इंडिविजुअल डेवलपमेंट कैसे होता है डिबेट करो, डिस्कशंस करो, अपनी स्किल्स को पॉलिश करो। तो ऐसा ये लोग मानते थे। भाई बातें तो बहुत अच्छी कह रहे हैं, कुछ भी हो। स्प्रेड ऑफ ह्यूमैनिज्म, अभी ह्यूमैनिज्म का जो पीओवी है इन लोगों का, पॉइंट ऑफ व्यू है, ये बाकी जगह तक कैसे स्प्रेड हुआ। फ्लोरेंस जो एक जगह थी मैंने आपको बताई अभी पीछे, वो फ्रांसिस्को पेट्रार्क का होम टाउन था भाई। जो बंदा था ना एक ह्यूमैनिस्ट मैंने आपको बताया था, उसका होम टाउन था। तो वहां पे फ्लोरेंस के अंदर तो ज्यादातर लोगों ने पेट्रार्क की बात को समझ लिया और उसके आइडियाज को अडॉप्ट कर लिया। और specially by the fifteen century, though it was not initially known for trade and education. आप देखोगे फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास का ये टाइम था जब ज्यादातर लोग उनकी बात को समझ रहे थे। फ्लोरेंस है कहां पर भाई? बार बार फ्लोरेंस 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 बोले जा रहा हूं। देखो भाई ये इटली है और ये रोम है कैपिटल, और अगर आप यहाँ पे देखोगे इसके नॉर्थ साइड पे ये फ्लोरेंस है, ठीक है, ये आपका फ्लोरेंस है, आपको समझ में आ गया होगा, इस तरीके से है ये मामला। Florence as a centre of learning and art. Florence को अब हम पढ़ेंगे as a learning centre, as a art centre. क्या था फ्लोरेंस में ऐसा, आइए देखते हैं। इन्फ्लुएंशियल फिगर्स, कुछ बड़े बड़े नाम लूंगा अब मैं। सबसे पहले है दंते अल्गिरी। दंते अल्गिरी नाम कुछ ऐसे ऐसे आएंगे इटो, जो इटालियन नाम है तो थोड़ा सा कोऑपरेट करना, ठीक है, आप भी समझना क्योंकि बहुत बड़ा नाम है Dante Alighieri, who explored religious themes in his writings. इन्होंने जो भी चीजें लिखी कुछ ना कुछ रिलीजन से जोड़ के कुछ ना कुछ लिखा। फिर है यहाँ पे जियोटो।
जोटो जो है, जोटो वो क्या है, एक आर्टिस्ट थे जो कि जाने जाते हैं अपने पोर्ट्रेट्स बनाने के लिए। एक पोर्ट्रेट बनाते थे और वो बहुत रियलिस्टिक लगता था, मानो एकदम रियल लाइफ पोर्ट्रेट है। और उससे क्या है, फ्लोरेंस की रेपुटेशन और बढ़ गई। तो भाई ये जो ऐसे ऐसे आपकी सिटी में लोग होंगे, दंते अलगीरी और जो लिखने के लिए फेमस थे, जोटो जो कि अपने पोर्ट्रेट बनाने के लिए फेमस थे, तो लोग कितना जानेंगे भाई फ्लोरेंस का नाम रोशन हो रहा है, है ना, इस टाइप का था। फिर है यहाँ पे ये देखो, ये जोटो है, ठीक है, ये हैं जोटो जो कि ऐसे पोर्ट्रेट बनाते थे, बिल्कुल रियल लाइफ ऐसा लगता था एकदम असलियत में है। Concept of Renaissance man, Renaissance यानी कि वो पीरियड 14 से 17 सेंचुरी का जहां पे रिवाइवल हो रहा है, पुरानी नॉलेज को नई नॉलेज के साथ कंबाइन करके हम अपना डेवलपमेंट कर रहे हैं। होता क्या है, Florence become known for intellectual vibrancy and artistic creativity. Florence से बड़े-बड़े स्कॉलर्स, थिंकर्स निकलने लगे। फ्लोरेंस का नाम हो गया भाई फेमस कि भाई यहाँ पे आर्टिस्ट रहते हैं, एक, एक से एक आर्टिस्ट रहते हैं, एक से एक राइटर रहते हैं। Individuals who pursued multiple fields such as scholarship, diplomacy, theology and art were termed Renaissance men. वो बंदे जो बहुत ज़्यादा पढ़ लिख लेते थे, जो बहुत बड़े स्कॉलर्स बन जाते थे, जो बहुत बड़े आर्टिस्ट होते थे, उन लोगों को रेनेसा मैन कहा जाता था। वो बंदा जो बहुत ज़्यादा कल्चर्ड है, सिविलाइज्ड है, बहुत पढ़ा लिखा है। ओके, फिर हमारा अगला टॉपिक है the humanist view of history. Humanist लोग जो हैं वो history को कैसे डिवाइड करते हैं वो मैं आपको बताता हूं। Middle age and dark age का एक कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। जो ह्यूमनिस्ट लोग होते हैं वो ये मानते हैं कि जब रोमन एम्पायर का कोलैप्स हुआ था, जब इसका डिक्लाइन हुआ था, वहां से डार्क एज शुरू हो गई थी, जहां पे पूरे Europe में कल्चर बिल्कुल बेकार हो गया था और हर तरीके से पॉलिटिकली, कल्चरली, सोशली पिछड़ गया था जो Europe था, जहां कल्चरल डिक्लाइन हुआ था डार्क एज के दौरान, ठीक है। और होता क्या है फिर उसके बाद में फिफ्थ से फोर्टीन सेंचुरी जो है वो मिडल एज कहलाती है, ठीक है। फिफ्थ से नाइन्थ सेंचुरी जो है उसको डार्क एज माना जाता है, जहां पर कल्चर में डिक्लाइन हुआ था। नाइन से इलेवन सेंचुरी जो है वो अर्ली मिडल एज मानी जाती है। इलेवन से फोर्टीन सेंचुरी को द लेट मिडल एज माना जाता है। फिफ्टींथ सेंचुरी से लेकर आगे तक का टाइम मॉडर्न एज कहलाता है। तो ये एक टाइम का डिवाइड है जो कि ह्यूमनिस्ट लोगों ने किया है। आप इसको जरूर याद रखना कि डार्क एज कौन सा है Europe की history में, वो फिफ्थ से नाइन्थ सेंचुरी का है, और बाकी तो बहुत ईजी है याद करना। Science and philosophy, the Arab contribution. अब यहाँ पे अरब लोग कहां से आ गए भाई, हम तो इटली की बातें कर रहे हैं। नो, अरब लोगों का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है इस रेनेसा पीरियड में। क्या है वो मैं आपको समझाता हूं।
सबसे पहले जो मॉन्क होते थे, जो पादरी लोग होते थे, जो मिडिल एज के टाइम पर जो मॉन्क और क्लर्जी मैन थे, वो ज़्यादातर जो है ग्रीक और रोमन टेक्स्टों को ना आम लोगों से बचा के रखते थे कि इन तक नॉलेज ना पहुंच जाए, बस नॉलेज वाले हम ही रहें और किसी को नॉलेज ना मिले। और वो ज़्यादा एक्टिवली पुराने टेक्स्ट को शेयर नहीं करते थे पब्लिक के साथ में, अपने तक ही रखते थे ये जो मॉन्क्स वगैरह होते थे। फिर क्या होता है, जो अरब लोग थे उनमें से कुछ लोग ट्रांसलेटर का काम करने लगे। अब ट्रांसलेटर का काम क्या होता है, मान लो कोई चीज़ ग्रीक में लिखी है, रोमन में लिखी है, आप उसको इंग्लिश में लिख रहे हो, आप उसको अरब में लिख रहे हो, तो वो एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में बदलना ट्रांसलेशन कहलाता है। तो ये काम अरब लोगों ने किया। जो अरब स्कॉलर्स होते थे उन्होंने क्या करा, पुरानी पुरानी जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स होती थी उनको इकट्ठा करके उनको ग्रीक और रोमन लैंग्वेज को अरेबिक में ट्रांसलेट करा। और ज़्यादा जब वो लैंग्वेज बदल, अब मान लो मैं हूँ, मैं इंग्लिश में आपको लिख के पढ़ा रहा हूँ, अब मान लो कोई बच्चा है जिसको इंग्लिश आती नहीं है, उसको अरेबिक आती है, तो वो पढ़ ही नहीं पाएगा ना, नॉलेज नहीं जाएगी उसके पास। बट अगर यही चीज़ें मैं अरेबिक में ट्रांसलेट करके पढ़ा दूं तो भाई वो बच्चा भी समझ लेगा, तो नॉलेज और ज़्यादा बढ़ेगी। तो ट्रांसलेटर्स का बहुत बड़ा रोल होता है। In the fourteen century many European scholars started reading these Arabic translations of Greek writers such as Plato and Aristotle. इसका नाम आपने सुना होगा, प्लेटो और एरिस्टोटल का। इनका ज़्यादातर जो है ना ग्रीक और रोमन में लिखा हुआ था जो भी था। तो उन लोगों ने क्या करा, अरब लोगों ने इन चीज़ों को अरेबिक में ट्रांसलेट कर दिया। अब लोगों को इनके प्लेटो और एरिस्टोटल के आइडियाज़ और आसानी से पता चल गए जब अपनी लैंग्वेज में पढ़ा उन्होंने। फिर क्या है, नॉलेज का ट्रांसमिशन होता है जब आप लैंग्वेज बदल देते हो। Some European scholars assessed Greek knowledge via Arabic translations. तो बहुत सारे ऐसे स्कॉलर हुए जो ग्रीक लोगों की नॉलेज को पढ़ पाए बिकॉज ऑफ अरेबिक ट्रांसलेशन। फिर क्या है, while other read the works of Arabic and Persian scholars. तो लोगों में एक पढ़ने का कल्चर आया, डेवलप हुआ। So these translated works covered a range of subjects. जो ट्रांसलेशंस थी वो बहुत सारी चीज़ों की की गई, जैसे नेचुरल साइंस की, मैथमेटिक्स की, एस्ट्रोनॉमी की, मेडिसिन की, केमिस्ट्री की, जो भी किताबें थी जो एक रोमन और ग्रीक लैंग्वेज में थी उसको इन्होंने अरेबिक में ट्रांसलेट कर दिया। ये इनका कंट्रीब्यूशन है सबसे बड़ा, जिसके लिए लोग इनको बार बार थैंक यू बोलते हैं। एग्जाम्पल बताता हूं आपको, example of cross cultural translation, Ptolemy's Almagest. Ptolemy ने एक बुक लिखी थी अलमजेस्ट। सो अलमजेस्ट जो कि एक एस्ट्रोनॉमिकल वर्क है by a Greek scholar Ptolemy, याद रखना बाय अ ग्रीक स्कॉलर, तो इन्होंने ग्रीक में ही तो लिखी होगी ना। तो उन्होंने क्या लिखा था, जो भी लिखा होगा इसके अंदर अलमजेस्ट के अंदर जो एस्ट्रोनॉमी के बारे में है वो क्या है, अरब लोगों ने ट्रांसलेट करा इसको अरेबिक में। अगर नाम लिखने को आता है तो टॉलेमी की जो अलमजेस्ट है उसका नाम याद रख लेना, जो कि थी भाई ग्रीक लैंग्वेज में, बाद में उसको चेंज किया गया।
Influence of Muslim scholars on Italian knowledge. अब कुछ मुस्लिम स्कॉलर्स के नाम बताने जा रहा हूं मैं जो कि बहुत फेमस हैं। सबसे पहले है इब्न सीना। इब्न सीना जो है वो बुखारा के थे रहने वाले, वो बहुत ज़्यादा जाने माने फिजिशियन थे और फिलोसफर थे। इब्न सीना का नाम याद रखना। फिर है अल रजी। अल रजी एक और मुस्लिम स्कॉलर थे जो कि जो मेडिकल एंसो मतलब मेडिकल एनसाइक्लोपीडिया लिखने के लिए जाने जाते हैं, ऑथर थे, लिखते थे भाई, नॉलेज बहुत थी इनके पास। फिर उसके बाद इब्न रुशद। इब्न रुशद जो हैं, जो स्पेन के थे, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा फिलोसफिकल चीज़ें लिखी हैं, कुछ कुछ रिलीजियस बातें भी लिखी हैं। और इसके अलावा a method that later influence Christian thinkers, फिर इनसे इन्फ्लुएंस होके क्रिश्चियन थिंकर्स लोगों ने भी इनसे आइडियाज़ लिए, ठीक है, इनके टेक्स्ट को पढ़ के। फिर आता है humanist outreach and influence on education. अब देखो होता क्या है कि ह्यूमनिस्ट लोग जो थे वो अपने आइडियाज़ को ना दूर दूर तक पहुंचाना चाहते थे, तो उन्होंने क्या करा कि अपने आइडियाज़ को दूर तक पहुंचाने के लिए जो स्कूल का करिकुलम होता है, जो स्कूल का सिलेबस होता है, उसमें ह्यूमनिस्ट लोगों के जो चीज़ें थी उसको मतलब थोड़ा ऐड किया स्कूल के अंदर। जैसे होता क्या है, gradually expanding the curriculum in schools beyond the theology, law and medicine. Basically school में क्या पढ़ाया जाता है, मैथमेटिक्स हो गया, थियोलॉजी हो गया, लॉ हो गया, मेडिसिन हो गया, इनसे आगे बढ़ के थोड़ा ह्यूमनिस्ट लोगों का जो विचार है, जो उनका थॉट है, उसको भी पढ़ाया जाए स्कूल्स में, सिलेबस थोड़ा सा ऐड किया गया नया। So humanist subjects begin to be taught not only in Italy, सिर्फ इटली में ही नहीं भाई, but spread to the other parts of Europe. Europe के बाकी पार्ट्स में भी जो ह्यूमनिस्ट लोग होते थे वो पढ़ाए जाने, मतलब अपना नॉलेज जो थी उनकी वो उन्होंने और जगह तक फैलाई और बहुत अलग अलग जगहों पर जो ह्यूमनिस्ट थिंकिंग है उसको पढ़ाया जाने लगा। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पे आर्टिस्ट एंड रियलिज्म। अब हम कुछ आर्टिस्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं। Humanist use of art and architecture. पहले तो ह्यूमनिस्ट लोगों ने सिलेबस के अंदर चीज़ें ऐड करी, अब ह्यूमनिज्म के अंदर एक बात आई, आर्ट एंड आर्किटेक्चर से भी तो हम ये चीज़ें प्रमोट कर सकते हैं भाई। पोर्ट्रेट बनाओ, बड़ी बड़ी मूर्तियां बनाओ, उससे भी तो एक मैसेज जा सकता है जो हम मैसेज पहुंचाना चाह रहे हैं। तो अब इनका दिमाग थोड़ा सा खुला। ब्रॉडर मीडियम्स फॉर इन्फ्लुएंस, अब इन्होंने थोड़ा सा पढ़ाई से हटकर और बड़ा सोचा। ह्यूमनिस्ट लोगों ने अपने आइडियाज़ को और आगे बढ़ाने के लिए एजुकेशन के अलावा आर्ट एंड आर्किटेक्चर का यूज़ किया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस उनसे कनेक्ट हो पाए। अब ज़्यादा लोग अगर मूर्तियाँ देखेंगे, पोर्ट्रेट्स देखेंगे तो भाई अट्रैक्ट तो होंगे। Rediscovery of Roman art and culture. हुआ क्या, जो नए आर्टिस्ट थे वो रोमन आर्ट और कल्चर से इन्फ्लुएंस थे। A thousand year after Rome's fall, fragments of ancient Roman art were found in the ruins of Rome and other deserted cities. जब रोम बहुत साल बाद जब रोमन एम्पायर का फॉल हो गया था तो वहाँ पे जितने भी जो मलबा था, जो पुराना सामान निकला, जो कुछ आर्ट से रिलेटेड था, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। उसको अपना बेस मानकर अब यहाँ पे नया आर्ट रिवाइव होता है।
होता क्या है, जो आर्टिस्ट लोग थे वो अच्छे से इनको स्टडी करते हैं, जो पुराना आर्ट मिला था रोमन कल्चर का, और उसको रिवाइव करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे होता है रिवाइवल ऑफ क्लासिकल स्कल्पटिंग। जो स्कल्प जो स्कल्पचर्स होते हैं, जो मूर्तियाँ होती हैं जो पहले बनाई जाती थी, उन्हीं से इन्फ्लुएंस होकर इटालियन स्कल्पचर्स जो थे उन्होंने क्या बोला, कंटिन्यू करा उसी रोमन लेगेसी को। मैं बता रहा हूँ ये लोग इन्फ्लुएंस पुराने वालों से हैं लेकिन कुछ नया कर रहे हैं। ठीक है, सो इन्होंने रोमन लेगेसी को ही आगे बढ़ाया, लाइफ लाइक स्कल्पचर्स बनाए। ऐसा लग रहा है मान लो इंसान सामने जिंदा बैठा है, इस तरीके का वो कुछ मूर्ति कुछ स्कल्पचर्स वो बनाते हैं। In 1416 Donatello set a new standard by creating remarkably realistic statues. जो दोनतेलो हैं उन्होंने ऐसे स्टैचू बनाए जो बहुत ज़्यादा रियल लगते थे और बहुत क्लासिकल स्टाइल से इन्फ्लुएंस लगते थे। So he was Donatello as you can see on your screens. ठीक है, अब आर्टिस्ट के नाम आएंगे बहुत खतरनाक खतरनाक, याद रख लेना इसे। Artist and science a collaborative pursuit of realism. अब क्या है, आर्टिस्ट लोगों ने समझ लिया अगर लोगों को और अच्छे से बताना है तो पहले खुद पहले पढ़ के आओ साइंस क्या कहती है, एनाटॉमी क्या होती है, इंसान की बनावट समझो और वो हूबहू इंसान को फिर बनाओ मूर्तियों में, और ऐसा लगना चाहिए कि बिल्कुल रियल है। That's all about realism. यही रियलिज्म है कि भाई असलियत लगे, लाइफ लाइक लगे। देखो होता क्या है, आर्टिस्ट लोग जो हैं वो रियलिज्म को फॉलो करना चाहते थे कि उनके मूर्तियों में एक रियलिज्म झलके। तो उन्होंने क्या करा, कुछ आर्टिस्ट लोगों ने मेडिकल स्कूल जाना शुरू करा। समझ रहे हो, मूर्ति बनाने वाला बंदा मेडिकल स्कूल में जा रहा है, क्यों? ताकि एनाटॉमी को समझ पाए, इंसान की बनावट कैसी है, इंसान के हाथ कैसे होते हैं, इंसान का गला, इंसान का फेस, नाक, कान, एक एक उसकी वेन्स कैसे बनी है, वो सब अच्छे से स्टडी करो। और उसके बाद में जो है आप अगर स्कल्पचर्स बनाओगे तो वो एकदम जिंदा लगेंगे, असली। तो देखो कुछ इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से स्टडी किया गया। सो, यहाँ पे जब हम एनाटॉमी की बात कर रहे हैं तो एक नाम आता है contribution of Andreas Vesalius. Andreas Vesalius जो थे वो एक बेल्जियन प्रोफेसर थे मेडिसिन के, जो कि पाडुआ की यूनिवर्सिटी में पढ़ाया करते थे। ठीक है, पाडुआ की यूनिवर्सिटी में मेडिसिन पढ़ाते थे, साइंस फील्ड से थे। इन्होंने क्या करा, was the first to dissect the human body. Human body को दिखाने वाले ये पहले बंदे हैं। His work laid the foundation for modern physiology. जो आज आप फिजियोलॉजी पढ़ते हो ना, वो उसके अंदर जो एनाटॉमी पढ़ते हो वो इन्हीं बंदों की, मतलब इसी बंदे की वजह से आप पढ़ पा रहे हो, जिसका नाम है एंड्रियास वेसेलियस। इन्होंने क्या करा, एनाटॉमी के बारे में आर्टिस्ट लोगों को बहुत अच्छे से समझाया, बहुत अच्छे से बताया। अब हम आते हैं painters and techniques for realism. अब हम मूर्तियों से हटकर थोड़ा पेंटिंग की तरफ जाएंगे भाई।
क्या है, Although painters lacked ancient artworks as direct references, painter लोगों को ना पुरानी चीजें तो नहीं मिल पाई, क्योंकि मूर्ति वाले को टूटी फूटी मूर्ति मिल जाएगी, वो उससे बना लेगा। पेंटर लोग कैसे बनाएंगे, वो पोर्ट्रेट तो कई सौ साल पहले खत्म हो चुका होगा। तो वो ये चाहते थे हम ऐसी पेंटिंग बनाए जो जितना हो सके रियलिस्टिक लगे, as possible as much you can. अब इन्होंने जियोमेट्री की नॉलेज ली, लाइन कैसे एकदम एक्यूरेट बनाए, उसी में अलाइनमेंट होना चाहिए। तो ये जियोमेट्री को अच्छे से पढ़ने लगे जो पेंटर लोग थे, ताकि डिस्टेंस कितना रखना है वो सब अच्छे से समझ पाएँ, और लाइट और शेडो का यूज़ कैसे करना है, थ्री डी इमेजेस कैसे बनानी है, थ्री डी पेंटिंग कैसे करनी है। तो ज्योमेट्री की नॉलेज ली भाई इन लोगों ने। और फिर धीरे धीरे कुछ पेंटर लोगों ने ऑयल पेंटिंग को शुरू किया। ऑयल पेंटिंग से क्या होता है, जो आपकी जो पेंटिंग है वो और ज़्यादा रिच लगने लगती है, तो कलर थोड़े और अच्छे लगते हैं, बहुत वाइब्रेंट और बहुत डेप्थ में, मतलब जाके आपको कलर बहुत अच्छे लगेंगे। आपको एक, एक एग्जांपल दिखाता हूँ। See this is a oil painting behind you. मैं साइड हटता हूँ, आप देखो पहले इसको एक सेकेंड। इसमें एक एक कलर कितना वाइब्रेंट लग रहा है, बहुत सुंदर ऑयल पेंटिंग है ये, ठीक है। तो ऐसी पेंटिंग स्टार्ट हो गई थी। अब फिर है influence of Chinese and Persian art. मैंने आपको एक लाइन बताई थी कि जो सिल्क रूट था ना, वहां से मंगोलियन लोग आते जाते थे Europe में, और इटालियन लोग जो थे वो भी वहां जाते थे। तो वहां का कल्चर जो था, पर्शियन कल्चर और चाइनीज कल्चर, वो इटालियन टाउन्स में भी आ गया। तो वहां की जो पेंटिंग की टेक्निक्स थी वो इटली में भी आ गई। सो हुआ क्या, जब Europe और मंगोल्स के बीच में ट्रेड होता था, कल्चरल एक्सचेंज होता था ना, तो उस टाइम पे ये पेंटिंग्स वगैरह का जो आर्ट होता है ये भी एक्सचेंज हो गया। सो वो इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलता है। अब आपको एक फोटो दिखाऊं, ये फोटो आपने याद है बचपन में कभी ना कभी जरूर देखी होगी, बहुत फेमस पेंटिंग है ये। इसको हम कहते हैं, देखो, this self portrait is by Leonardo da Vinci, ठीक है, who had an amazing range of interest from botany and anatomy to mathematics and art. एक बंदा जिनका नाम है लियोनार्डो दा विंची, इन्होंने बहुत बढ़िया बढ़िया पेंटिंग्स बनाई हैं और इनका इंटरेस्ट जो था वो मैथ में भी था, आर्ट में भी था, बॉटनी में भी था, एनाटॉमी में भी था। तो इन्होंने जो एक बहुत फेमस पेंटिंग बनाई है उसको हम कहते हैं द मोनालिसा। ये है द मोनालिसा, आपने ये पेंटिंग देखी होगी कहीं ना कहीं। और दूसरी पेंटिंग है द लास्ट सपर। तो देखो ये है द लास्ट सपर नाम से जो पेंटिंग है। ये दो पेंटिंग इनकी बहुत ज्यादा फेमस है। पेंटिंग तो और भी बहुत हैं, बट आपको सिलेबस में ये दो पेंटिंग दी गई हैं, तो आप इसका नाम याद रखिएगा। अब हम पढ़ेंगे आर्किटेक्चर को। आर्ट हो गया, पेंटिंग हो गई, मूर्तियां हो गई, अब आर्किटेक्चर पे चलते हैं भाई। आर्किटेक्चर में क्या होता है? Rome's political and cultural renaissance. अब हम रोम के अंदर देखेंगे किस तरीके से क्या हो रहा है। Let's see.
स्ट्रेंथनिंग ऑफ द पेपेसी, होता क्या है, 1417 का टाइम है, the rivalry between two competing popes which had weakened the church since 1378 come to an end. होता क्या है, चर्च में दो पोप थे जो लड़ाई के लिए मतलब बहुत ज़्यादा लड़ रहे थे अपनी एक पोस्ट पाने के लिए, वो उनकी जो एक तरीके से जो राइवलरी थी वो ख़त्म हो जाती है। इससे क्या होता है, this allowed the popes to regain political strength and take on leadership roles in revitalising Rome. अब क्या है, जब इनका कॉन्फ्लिक्ट सोल्व हो गया, एक बंदा पोप होगा, अब उसके पास पॉलिटिकल पावर आएगी, तो अब क्या है, वो थोड़ा सा सोच सकते हैं, हाँ भाई रोम के अंदर अब क्या करना है, अब बताओ, पहले तो हम अपने ही पंगे में बिजी थे, हाँ अब बताओ, अब पंगा खत्म है। तो होता क्या है, इसकी वजह से अब फोकस शिफ्ट हुआ कि कैसे क्या करना है। Encouragement of Roman history and archaeology. होता क्या है, जो पोप्स होते थे ना, जो मैंने बताया जो लड़ रहे थे अभी तक, अब इनका फोकस आ गया, इन्होंने एंशियंट रोमन history को पढ़ने के ऊपर ज़्यादा फोकस दिया। ये कहते हैं रोम की history को पढ़ो, वहां पे आर्किटेक्चर कैसा होता था। सो, इससे क्या होता है, inspiring a new architectural style based on the grandeur of imperial Rome. अब ये लोग मानते हैं कि हमें एक नया आर्किटेक्चर बनाना है ना स्टाइल, तो आप पहले क्लासिकल रोमन एकदम प्रॉपर रोमन टाइम पे जो होता था वो पढ़ो, उसको सीखो, फिर उसके बाद आप एक नया स्टाइल बनाओ, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है, आगे समझते हैं। Archaeologist began excavating Roman ruins, यानी कि जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं अब उनका काम था रोमन रूइंस, यानी कि जो मलबा है, जो भी निकल रहा है खुदाई में, उसको रीड करना, उसको स्टडी करना शुरू कर दिया, और इससे एक्साइटमेंट और बढ़ गई, leading to the revival of classical और इंपीरियल रोमन स्टाइल। अब क्या है, जो पुराना रोमन स्टाइल है उसका वापस से रिवाइवल हो गया है ना, कि भाई बहुत मजा आ गया कि पुराना रोमन एम्पायर इतना अच्छा था, उसको पढ़ा, अब उसी को इन, मतलब उसी से इंस्पायर्ड होके आप एक नया आर्किटेक्चरल स्टाइल बनाओगे। सपोर्ट फ्रॉम वेल्दी पैट्रॉन्स, जो भी आर्किटेक्चर होते थे, मतलब जो आर्किटेक्चर का जितना भी आपको एग्जांपल देखने को मिलता है उसमें बड़े-बड़े पैसे वाले लोग सपोर्ट करते थे, डोनेट करते थे, जो एरिस्टोक्रेट्स होते थे, ठीक है, ये लोग क्या करते थे, जो मतलब बहुत ज़्यादा उसको डेकोरेट करने में, बनाने में मदद करते थे। So buildings were adorned with paintings, buildings पे पेंटिंग बनाई जाती थी, स्कल्पचर्स बनते थे। इससे क्या पता चलता है, क्लासिकल चीज़ों को आपने वापस से मॉडर्न समय में ला दिया है। अब मैं आपको कुछ फेमस आर्किटेक्ट्स के नाम बताता हूं। पहला नाम है मिचलेंजलो बुनरोटी, ठीक है, मिचलेंजलो बुनरोटी, नाम थोड़े से इटालियन है, देखते हैं इन्होंने किया क्या था। वो जाने जाते हैं अपने आर्टिस्टिक और आर्किटेक्चरल कंट्रीब्यूशन के लिए, खासकर रोम के अंदर। मिचलेंजलो जो थे उन्होंने पेंट किया था the iconic ceiling of the Sistine Chapel for the pope. Sistine Chapel, फिर सिस्टीन चेपल का नाम बताता हूं आपको, देखो मैंने अभी आपको एक पीछे दिखाया था ना, एक सेकंड रुको। तो इन्होंने क्या किया था, पेंट किया था iconic ceiling of the Sistine Chapel for the Pope. जो एक सीलिंग होती है ना, उसके ऊपर पेंटिंग वगैरह इन्होंने बनाई थी। फिर उसके बाद क्या है, his famous sculpture the Pieta showcased his skill in sculpting life like human figures. अब इन्होंने क्या करा कि एक और स्कल्पचर बनाया द पेटा, उसमें भी इनको ऐसा देखने को मिलता है इतना बढ़िया, मानो असली में कोई इंसान है। As an architect he designed the dome of Saint Peter's Church in Rome and enduring symbol of Renaissance architecture. इन्होंने ये भी किया था भाई, आर्किटेक्ट भी बहुत अच्छे थे। तो आप देख लो, ये इनका नाम है मिचेलेंजेलो बुनरोटी, और इन्होंने ये देखो इतना लाइफ लाइक एकदम भाई स्कल्पचर है, एक एक चीज़ में कितनी डिटेलिंग है, आप इसको देख सकते हो। ऐसा ही आर्टिस्ट था। फिर उसके बाद आता है एक और आर्किटेक्ट है फिलिपिनो, सॉरी फिलिपो ब्रुनेलेस्की, ठीक है, फिलिपो ब्रुनेलेस्की, ये नाम याद रखना जो मैं प्रोनाउंस कर रहा हूँ, ठीक है, फिलिपो, ठीक है, फिलिपो ब्रुनेस्की। ये क्या थे, ब्रुनेल्स्की जो थे वो एक स्कल्प्टर थे, शुरू शुरू में मूर्तियां बनाते थे, फिर वो बिकेम अ सेलिब्रेटेड आर्किटेक्ट, फिर धीरे धीरे वो आर्किटेक्ट बने, designing the magnificent dome of Florence. इन्होंने फ्लोरेंस में एक बहुत मैग्निफिशिएंट, बहुत फेमस डोम बनाया। His work on the dome of Florence Cathedral is considered one of the most spectacular architectural feats of that time. इन्होंने फ्लोरेंस के अंदर जो वो डोम था, ठीक है, जो कैथेड्रल का यानी कि एक चर्च होगा, उसका डोम बनाया था, वो इतना सुंदर था ना, उसके लिए ये जाने जाते हैं अपने उस टाइम पे, ठीक है। और वो कैसा है देखो, ऐसा है, दिस इज द डोम। नाम याद रख लेना, मैंने आपको बता दिया है। आगे बढ़ते हैं अब हम, द फर्स्ट प्रिंटेड बुक्स। अब हम यहाँ पे धीरे धीरे देखो नॉलेज बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। आप एक चीज नोटिस कर रहे होगे, आर्ट का रिवाइवल हो गया, पेंटिंग का रिवाइवल हो गया, हमने आर्किटेक्चर को देख लिया, हमने देखा नॉलेज कैसे फैल रही थी। अब यहाँ पे प्रिंटिंग भी शुरू हो गई, अब इतने सारे स्कॉलर्स भी आ गए। अब इटालियन जो ह्यूमैनिज्म की जो एक वो विचारधारा थी, या आप कह सकते हो जो आइडियोलॉजी थी, अब प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी से तो वो पूरे बुकें छपेंगी, बुक छपेगी तो भाई वो पूरे दुनिया में जाएगी। तो अब यहाँ से असलियत में नॉलेज का ट्रैवल होता है, travel for art but not for ideas. होता क्या है, फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेंचुरी का टाइम था, जो लोग थे ना इंटरेस्टेड, जो पेंटिंग्स देखना चाहते थे, स्कल्पचर्स देखना चाहते थे, बिल्डिंग्स देखना चाहते थे, वो इटली में जाते थे ट्रैवल करने। उनको वहां जाना पड़ता था देखने के लिए, उनको घर बैठे नहीं दिखता था कुछ भी, उनको वहां जाके देख के आना पड़ता था। बट हाउएवर Written works from Italy could travel to other countries, but Italy के लोगों के जो रिटर्न वर्क्स होंगे, जो बुक लिखेंगे, वो जो बुक में नॉलेज होगी वो तो पूरे वर्ल्ड में जा सकती है। अब पूरा वर्ल्ड को अगर इटली का वो सब देखना है तो उसको इटली में जाना पड़ेगा देखने। वही चीजें आप बुक में प्रिंट कर दो यार और बुक को बांट दो पूरे दुनिया में, तो बंदे घर बैठे देख लेंगे। तो अब जब प्रिंटिंग का डेवलपमेंट होता है ना, तो उससे बहुत फायदा होता है। कैसे होता क्या है, the mastery of printing technology in the sixteen century was one of the greatest revolutions. भाई Europe में अपनी history का सबसे बड़ा रेवोल्यूशन यही है कि हमने प्रिंटिंग सीख ली। यूरोपियंस ने ये प्रिंटिंग का काम चाइनीज लोगों से सीखा था, क्योंकि वो सिल्क रूट से आते जाते थे, Europe China, Europe China, Europe China, वो कल्चरल एक्सचेंज होते होते वहां की प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी भी इन्होंने सीख ली। होता क्या है, early hand written text and the first printing press. तो प्रिंटिंग से पहले क्या होता था, जो भी चीजें लिखी जाती थी वो बहुत ज्यादा वैसी होती थी जो खराब हो जाती थी, मतलब एक कागज पे किस तरीके से क्या कर रहे हैं, और वो मैन्यूस्क्रिप्ट्स होती थी वो खराब हो जाती थी और उनको बनने में भी टाइम लगता था। ये देखा होगा आपने, इस तरीके से ये खोलेंगे, महाराज मैं आपके लिए ये संदेशा लेकर आया हूँ, ये चीजें बहुत ज्यादा टाइम लगाती थी बनने में। तो होता क्या है यहाँ पे, इन 1455 जोहानिस गुटेनबर्ग, गुटेनबर्ग का नाम अगर आपने सुना है, ये एक जर्मन इन्वेंटर थे जिन्होंने प्रिंटिंग मशीन बनाई। तो इन्होंने क्या करा, 150 यानी कि 150 प्रिंटेड कॉपीज बनाई बाइबल की और उसको बांट दिया। A feat that would have taken a monk the same amount of time to create just one handwritten copy. यानी कि इन्होंने जितने में वो एक मॉन्क लिखेगा ना हैंड रिटन, इन्होंने इतने में डेढ़ सौ बना के छाप दी। तो आप ये सोचो कितना ज्यादा टाइम सेवर था ये बंदा जिसने टाइम सेव करा इतने लोगों का। आज आप बुक पढ़ पा रहे हो ना, तो वो इन्हीं की वजह से है, ठीक है। ये है गुटेनबर्ग, आप इनका फोटो देख सकते हो अपने बैकग्राउंड में। और अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आती है आप लाइक जरूर करते रहना और अपना फीडबैक भी देते रहा करो कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं, rapid growth of printed work. अब क्या है, 1500 का टाइम आते आते मैनी क्लासिकल टेक्स्ट, जो पुरानी पुरानी चीजें जो लिखी हुई थी हाथों से, जो लैटिन में थी, अब उसको भी प्रिंट किया जाने लगा ताकि वो जो नॉलेज है वो और ज्यादा लोगों तक पहुंचे। प्रिंटेड बुक से क्या हुआ, लोग अपनी बुक जाके खरीद सकते थे और उस नॉलेज को ले सकते थे। सो अब स्टूडेंट्स को सिर्फ लेक्चर पे डिपेंड नहीं होना पड़ता था, जो प्रोफेसर कह रहे हैं उनको सुनो याद रखो, नहीं, अब स्टूडेंट्स प्रॉपर notes वगैरह उनके पास होते थे या फिर प्रिंटेड notes होते थे, बुक्स होती थी जिसको वो कभी भी पढ़ सकते थे। Impact on society and the spread of ideas. अब हम सोसाइटी पे क्या इंपैक्ट होता है इसका वो भी पढ़ते हैं भाई।
अब क्या है, जब बुक्स आ गई तो with printed books available for purchase, जब अब बुक्स अवेलेबल थी खरीदने के लिए, जो भी इंडिविजुअल है वो उसको अपना खुद से खरीद सकता है, पढ़ सकता है, एक अपनी रीडिंग की हैबिट बना सकता है और एक अच्छा लर्नर बन सकता है। एजुकेशन आएगी, नॉलेज आएगी। सो बुक से क्या है, न्यू आइडियाज आएंगे, हाई भाई बहुत सारे रीडर्स बनेंगे और लोग क्या है नए नए कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से पढ़ेंगे तो वो कॉन्सेप्ट भी पॉपुलर हो जाएगा पूरे एरिया में। अब यहाँ पे क्या है, ये ह्यूमनिस्ट कल्चर जो केवल और केवल इटली में था, अब ये स्विट्जरलैंड पार करते हुए बहुत जगहों पर ह्यूमनिज्म की पढ़ाई होने लगी। और जो आल्प्स पर्वत है, जो आल्प्स माउंटेन है, स्विट्जरलैंड के पार होते हुए वहां तक नॉलेज पहुंच गई भाई, अक्रॉस द Europe, Europe से Europe से बाहर चला गया अब ह्यूमनिज्म का मामला। अब यहाँ पे आप देखोगे शुरुआत में जब बुक्स वगैरह नहीं प्रिंट होती थी तो ऐसी मूवमेंट छोटी मोटी पहले भी होती थी, पर वो Europe तक ही रह जाती थी, स्पेसिफिक रीजन में ही चलकर बंद हो जाती थी वो मूवमेंट। बट अब जब लोगों ने पढ़ना सीख लिया तो होता क्या है, बुक्स वगैरह जो है जितनी ज़्यादा फैल गई तो नॉलेज भी फैल गई। फिर क्या है, लिमिटेड पार्टिसिपेशन। एक चीज़ है यहाँ पे विमेन के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, रेनेसा के अंदर जो कुछ चीज़ें थी जैसे इंडिविजुअलिटी कि हर कोई अपना डेवलपमेंट करे, सिटीजनशिप, ये सारी चीज़ें ना इसमें विमेन को इंक्लूड नहीं किया गया था। पब्लिक लाइफ में ज़्यादातर जो होता है ना वो मैन का ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता था, जो मर्द होते हैं उनके पास ज़्यादा पावर थी, ठीक है, जो कि एरिस्टोक्रेटिक फैमिलीज से आते थे, बड़ी फैमिलीज से थे, जो कि डिसीजन मेकर थे अपने घर के अंदर भी और सोसाइटी में भी। फिर क्या है, जो बड़े घरों की जो विमेन होती थी, women from the noble families, बड़े घरों की, were typically educated to manage household, यानी कि उनको इतना पढ़ाया गया था बस वो घर संभाल ले और कोई उनका काम नहीं था। जो बेटे होते थे, जो सन होते थे, however were trained to take on roles in business and public life, उनको ट्रेनिंग दी जाती थी बिजनेस कैसे करना है, पब्लिक लाइफ में कैसे डील करना है। तो आप कह सकते हो मेल डोमिनेंट सोसाइटी थी उस टाइम की, we can say that. Marriage और डोवरी की बात करें तो marriages were often arrange to forge business alliances, ज़्यादातर मैरिज की जाती थी कि भाई एक बिजनेस का अलायंस बन सके, with women having little say in the matter, जहाँ विमेन थोड़ा बहुत कुछ बोल पाए बस, ज़्यादा नहीं। सो डोवरी यानी कि जो दहेज होता है, ठीक है, दहेज, dowries provided by the bride's family were invested in the husband's business. भाई जो पैसा मिलता था बंदे को, डोवरी जो दहेज आता था उसको वो बिजनेस में इन्वेस्ट कर देता था। But wife had no influence over how the business was run, but उस घरवाली का कोई रोल नहीं है कि वो बिजनेस कैसे चलेगा। बिजनेस उसी घरवाली के पैसे से चल रहा है जो उसको डोवरी में मिला है, बट बिजनेस में उसका कोई रोल नहीं होगा। So if a family could not provide a sufficient dowry, अगर जो फैमिली में भाई कोई ऐसा भी बाप होगा जो गरीब होगा, वो डोवरी नहीं दे सकता। So daughters were often sent to convents और monasteries to live as nun. कोई बंदा गरीब है जो डोवरी नहीं दे सकता, वो अपनी बेटी को नन बना देता था, यानी कि जो मॉन्क का उल्टा होता है, मतलब उल्टा नहीं, मॉन्क का फीमेल वर्जन, ठीक है, नन।
अब आगे देखो, domestic role of aristocratic womens. जो एरिस्टोक्रेटिक फैमिलीज की विमेन होती थी वो क्या है, ज़्यादातर हाउस होल्ड का काम करती थी, पब्लिक लाइफ में ज़्यादा रोल उनका नहीं होता था भाई, ठीक है, चाहे बेशक बड़े घर की हो, लेकिन इतना रोल नहीं होता था। विमेन इन मर्चेंट फैमिलीज, लेकिन जो मर्चेंट्स होते थे उनकी विमेन के पास क्या कुछ पावर थी, कुछ अलग चीज़ें थी, वो मैं आपको बताता हूँ। देखो, women in merchant families often played a more active role in business. तो यहाँ पे बिजनेस में रोल था, मर्चेंट फैमिलीज की विमेन्स का रोल था। शॉपकीपर्स की जो वाइफ्स होती थी वो दुकान चलाने में मदद करती थी, एंड मर्चेंट या जो बैंकर होते हैं उनकी जो वाइफ थी वो बिजनेस वगैरह संभालने में मदद करती थी जब उनके हस्बैंड कहीं दूर चले जाते थे, तो बिजनेस को कौन देखता था, उनकी वाइफ ही देखती थी, ठीक है, तो ये याद रखना। जो मान लो कोई विधवा है, विधवा कोई विडो है, तो if a merchant husband died, अगर कोई बंदा मर्चेंट था और वो अगर मर गया तो उसकी जो विडो होगी, जो विधवा है, took on more public role, तो वो थोड़ा सा और ज़्यादा उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा आ जाती थी। फॉर एग्जाम्पल इजाबेला डेस्टे जो थी उन्होंने मंटुआ के ऊपर रूल किया था जब उनका हस्बैंड वहाँ पे नहीं था, तो ये क्या आप कह सकते हो मरने के बाद थोड़ी पावर आती थी। एस्पिरेशंस ऑफ विमेन, विमेन क्या चाहती थी, उनकी क्या एस्पिरेशंस थी वो अब देखते हैं। एक तो एजुकेशन, भाई हर किसी को मन होता है पढ़े, तो सम विमेन वैल्यूड एजुकेशन और वो एजुकेशन लेना चाहती थी एंड रिकॉग्नाइज इट्स इंपॉर्टेंस, और वो चाहता, हाँ वो जानती थी भाई इंपॉर्टेंट है एजुकेशन बहुत ज़्यादा। लाइक कैसेंड्रा फिडेल जो थी, who was proficient in Greek and Latin and gave lectures at the universities of Padua. Padua की यूनिवर्सिटी में लैटिन और ग्रीक में लेक्चर देती थी जो हमारी कैसेंड्रा फिडेल हैं। तो कुछ वीमेन ऐसी थी जो पढ़ी लिखी भी थी। फिर आता है क्रिटिक ऑफ जेंडर इनइक्वालिटी। कुछ वीमेन ये मानती हैं, जो कुछ राइटर हुई, कि भाई ये जेंडर इक्वालिटी नहीं, इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए। वो कहती हैं कि भाई हमें फ्रीडम बहुत कम है और हमारे पास इकोनॉमिक पावर नहीं है, पॉलिटिकल प्रॉपर्टी राइट्स वगैरह नहीं है, एजुकेशन भी नहीं है, तो ये मेल डोमिनेंट वर्ल्ड है। तो कुछ राइटर्स हुई ऐसी जो इस चीज़ को अपोज करती हैं। Debates within Christianity and spread of humanism. अब जो क्रिश्चियन लोग होते हैं, जो उनका रिलीजन क्रिश्चियनिटी है, उसी में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी और उसमें डिबेट होने लगी। देखो भाई होता क्या है, इटालियन टाउन्स जो थे connected to the broader world through trade and diplomacy became centre of new culture. अब ये इटालियन टाउन्स क्या है, ट्रेड वगैरह बहुत होता था, तो इधर का कल्चर उधर का कल्चर सारा कल्चर आके इटली में मिक्स हो गया, लोग हो गए एजुकेट और लोगों पे पैसा भी आ गया। अब लोगों में क्या है, नॉलेज आ गई। पहले लोग जो चर्च बोलता था वो समझ लेते थे सही, अब लोगों ने जब नॉलेज ले ली, पढ़ लिख गए, तो अब क्या है कि यहाँ पे Rise of Christian humanism in the North Europe. North Europe में क्या हुआ? In contrast to Italy where secular scholars led humanism. देखो इटली में क्या था, स्कॉलर्स लोग जो थे पढ़े लिखे वो ह्यूमनिज्म को आगे बढ़ा रहे थे, बट Europe के अंदर जो नॉर्थ वाला पार्ट था वहाँ ह्यूमनिज्म जो है वो चर्च की वजह से फैला। चर्च ने वहाँ पे सपोर्ट करा जाके कि ह्यूमनिज्म को सपोर्ट करो। अब कैसे आगे बताता हूँ। क्रिश्चियन जो ह्यूमनिस्ट लोग होते थे, जो चर्च के बंदे थे, वो कहते हैं advocated a return to the simplicity of early Christian teachings. कुछ लोग ऐसे हुए क्रिश्चियनिटी के अंदर जो कहते हैं कि भाई जो शुरुआत में जो जीसस ने जो बोला है ना, वो लोगों ने बदल के थोड़ा सा उसको कर दिया कॉम्प्लेक्स, तो उस तरीके से नहीं होना चाहिए। रिजेक्टिंग अननेसेसरी रिचुअल्स, यानी कि जो बिल्कुल नेसेसरी नहीं है, आप ऐसी ऐसी चीजें करवा रहे हो जो चर्च में बिल्कुल भी नेसेसरी नहीं है, वो रिजेक्ट करो, और जो बाद में नई चीजें ऐड करी हैं वो हटाओ। They promoted a view of humans as free and rational beings. ये लोग कहते थे, जो क्रिश्चियन वाले जो ह्यूमनिस्ट लोग आए, जो नए नॉलेज वाले थे, ये कहते हैं एक इंसान को फ्री रहने दो, जो मन करता है वो करने दो। With a distant God who granted freedom to seek happiness in life. और भगवान ने उसको बनाया है ना, उसको फ्रीडम दो, उसको अपनी लाइफ जीने दो खुशी से, जैसा वो चाहता है उस तरीके से। अब यहाँ पे जो क्रिश्चियनिटी है वो टू पार्ट्स में डिवाइड होती है। कैथोलिक चर्च है और एक तरफ है प्रोटेस्टेंट वाले लोग हैं। कैथोलिक वो लोग हैं जो ऑर्थोडॉक्स हैं, जो बहुत पुराने हैं, जो पुराने वाले रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, बहुत रिजिड, बहुत कॉम्प्लेक्स। और प्रोटेस्टेंट लोग वो हैं जो कि पु-, जो पुराने वाले चर्च के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं थोड़ा सा लिबरल बनो, थोड़ा सा। मैं आपको बताता हूँ क्या है। इन्फ्लुएंशियल ह्यूमनिस्ट, कुछ ऐसे ह्यूमनिस्ट लोग हुए हैं जैसे थॉमस मोर इंग्लैंड के थे, एरसमस जो हॉलैंड के थे। उन्होंने बोला जो चर्च है ना वो लालची एक ऑर्गेनाइजेशन है जो टैक्स लेती है और लोगों के ऊपर डोमिनेट करती है और कोई काम नहीं करती। और इसके अलावा जो specially the selling of indulgences document supposedly absolving sin. Church ऐसी ऐसी चीजें बेच रही है जिसमें लिखा है कि ये पढ़ लोगे तो आपके गुनाह माफ हो जाएँगे, आपके जो सिंस हैं वो सारे खत्म हो जाएँगे। तो ये पैसा छाप रहा है जो चर्च है भाई, और ऐसे ऐसे रिचुअल्स करवा रहा है जो अननेसेसरी हैं। सो विद बाइबल्स, अब बाइबल क्या है, ट्रांसलेट हो चुकी थी लोकल लैंग्वेज में भी, क्योंकि मैंने आपको बताया ना प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी आ चुकी है, तो बाइबल अब ज़्यादातर लोगों ने पढ़ ली है। पहले लोगों ने बाइबल नहीं पढ़ी थी, लोगों ने सिर्फ फादर और पोप या जो भी होता है चर्च में उसकी बात को सुना और उसको मान लिया। लेकिन अब लोग जो हैं, लोग पढ़ सकते हैं बाइबल में लिखा क्या है एग्जैक्टली, और वो जाके चर्च को क्वेश्चन मार्क लगाएँगे कि आपने जो ये लाइन बोली है ये तो बाइबल में है ही नहीं भाई, आप बता रहे हो ये करने से वो होगा, ये करने से ये होगा, तो बाइबल में तो कहीं नहीं लिखा ऐसा। तो लोग अब क्वेश्चन मार्क लगा सकते हैं। ये बदलाव आपको नजर आ रहा है लोगों में क्या हो रहा है, थिंकिंग का प्रोसेस, क्वेश्चन करना, एक्सपेरिमेंट करना अब लोगों ने शुरू कर दिया।
अब क्या है, peasant rebellion and church authority. हुआ क्या, पूरे Europe में जो किसान लोग थे वो सबसे ज्यादा दुखी थे, क्योंकि चर्च वाले उनके ऊपर टैक्स लगाते थे बहुत ज्यादा और बेमतलब का टैक्स होता था, टैक्स होता था। ह्यूमनिस्ट लोग जो हैं वो इस चीज को एक्सपोज करने में लगे हुए थे कि भाई ये जो लोग हैं ना चर्च वाले, ये टैक्स वसूल रहे हैं, टैक्स लेते जा रहे हैं और सारी अथॉरिटी अपने हाथ में ले रखी है, पावर बढ़ती जा रही है चर्च की, लोग परेशान हैं। तो अब लोग आ गए चर्च के अगेंस्ट। तो जब आप किसी के अगेंस्ट अपने कुछ भी थॉट्स रखते हो, it is called a protest. और यहीं से एक वर्ड आता है प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन। प्रोटेस्ट मतलब अपनी बात आप रख रहे हो, सामने वाले को अपोज कर रहे हो, प्रोटेस्ट कर रहे हो। रिफॉर्मेशन का मतलब होता है कुछ बदलाव आ रहा है, कुछ अच्छा सुधार हो रहा है। तो क्रिश्चियनिटी में रिफॉर्मेशन हुआ और प्रोटेस्टेंट नाम से अलग ही एक सेक्ट बन गया। होता क्या है, यहाँ पे एक मेन बंदा है मार्टिन लूथर, ठीक है, इसका नाम याद रखना। 1517 की बात है, मार्टिन लूथर जो जर्मन मॉन्क था, उसने कैथोलिक चर्च को चैलेंज करने वाला ये पहला बंदा है जो कहता है कैथोलिक चर्च बिल्कुल गलत कर रहा है, मैं पढ़ा लिखा हूं, मैंने सब पढ़ा है, बाइबल में ऐसा कहीं नहीं लिखा जैसा ये कैथोलिक चर्च वाले करवा रहे हैं आपसे। ये कहते हैं कि आपको अगर भगवान से जुड़ना है, आप खुद जाओ, भगवान से कनेक्शन बनाओ। ये जो प्रीस्ट लोग होते हैं ना, ये बिचौलिए बन रहे हैं, ये आपका काम नहीं करवाएंगे। आपको जो करना है, गॉड से बात करनी है, आप खुद करो। आप पादरियों पे, प्रीस्ट लोगों पे, फादर लोगों पे डिपेंड मत रहो। उन्होंने अपने मैसेजेस को इतना पॉपुलर किया जर्मनी में, स्विट्जरलैंड में, कि इतने लोग आ गए इनकी सपोर्ट में, सपोर्टर्स आ गए बहुत बड़े-बड़े। जैसे एक नाम आता है Ulrich Zwingli and Jean Calvin, Ulrich Zwingli and Jean Calvin, ये कुछ बड़े-बड़े नाम है रिफॉर्मर्स के। तीन नाम याद रख लो, एक तो है मार्टिन लूथर, एक है ज़्विंगली, एक है जीन कैल्विन। ये तीन नाम आप लिख देना अगर रिफॉर्मेशन या प्रोटेस्टेंट वाला क्वेश्चन आता है। Support from town and merchants. अब प्रोटेस्टेंट लोगों को जो है, अ, टाउन से भी सपोर्ट मिला, मर्चेंट लोगों ने भी सपोर्ट दिया, क्योंकि भाई वो अप्रिशिएट कर रहे थे इनके मैसेजेस को। While rural areas largely remained loyal to the Catholic church, लेकिन ये सपोर्ट ज़्यादातर अर्बन एरियाज से आई थी। जो रूरल एरियाज होते हैं वहां पे अभी भी उतनी ज़्यादा सपोर्ट इनको नहीं मिली थी। तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरीके से जो गांव से है अभी भी सपोर्ट नहीं मिला था, क्योंकि गांव के लोग लॉयल थे अभी भी चर्च के लिए। Catholic Reformation and the Society of Jesus, अब यहां से हम समझते हैं क्या है। See, internal reforms in the Catholic church. होता क्या है, जो कैथोलिक चर्च है वो जब थोड़ा सा समझने लगा एनवायरनमेंट को कि भाई थोड़ा बहुत बदलाव करने की जरूरत है हमें, तो अब उन्होंने खुद के कुछ रिफॉर्म्स करे, promoting a return to a simpler lifestyle and an emphasis on service to the poor, particularly in Spain and Italy. अब इन लोगों को समझ आ गया थोड़ा सा हमें गरीबों की मदद करनी पड़ेगी, भाई ज़्यादा लूटपाट मत करो और सिंपल लाइफस्टाइल के ऊपर ज़्यादा फोकस करो, ज़्यादा रिचुअल्स अननेसेसरी चीज़ें मत करवाओ।
अगला टॉपिक है हमारा द कॉपरनिकन रेवोल्यूशन। अब ये थोड़ा साइंस से रिलेटेड टॉपिक है, मैं आपको जो पढ़ाने जा रहा हूं, कॉपरनिकन रिवॉल्यूशन। तो समझते हैं क्या है। देखो भाई, एक मॉडल होता है जिसको हम कहते हैं जियोसेंट्रिक मॉडल, एक मॉडल होता है जिसको हम कहते हैं हीलियोसेंट्रिक मॉडल। दो चीजें आपके सामने दिख रही हैं। जियोसेंट्रिक का मतलब होता है ये हमारा अर्थ है और इसके सराउंडिंग में सारे प्लैनेट्स हैं, सेंटर में अर्थ है। तो उसके अलावा ये है हीलियोसेंट्रिक, बीच में सन है और उसके सभी आसपास बाकी के प्लैनेट्स हैं। आज की डेट में जो है हीलियोसेंट्रिक मॉडल चलता है। पहले के लोग जो चर्च वाले हैं वो ये मानते थे कि जियोसेंट्रिक है, जो हमारी धरती है उसके आसपास सब कुछ है। तो हुआ क्या, अब मैं आपको बताता हूं। ये है कॉपरनिकस जो आपको नजर आ रहे हैं आपकी स्क्रीन पे, बहुत बड़े साइंटिस्ट, बहुत बड़े विद्वान। ये क्या बताते हैं, देखो जो क्रिश्चियन लोग होते थे ना, वो कहते हैं जो हमारा अर्थ है वो बहुत सिनफुल है, वो पापों से भरा हुआ है। Traditionally Christians believe the earth was a sinful, यानी कि जो ये दुनिया है, जो अर्थ है, बहुत पापों से भरी हुई है, बहुत हैवी प्लेस है। That stayed immobile at the centre of the universe, और ये यूनिवर्स के सेंटर में है, यानी कि जियोसेंट्रिक मॉडल, बीच में अर्थ होगा, बाकी चारों तरफ प्लैनेट्स होंगे। और जो हेवन होता है, स्वर्ग होता है, seen as pure were thought to revolve around the earth, और हेवन जो है वो अर्थ के आसपास ही है कहीं, और हेवन जो स्वर्ग है वो बहुत अच्छी जगह है, अर्थ से बहुत अच्छी है, ऐसा ये क्रिश्चियन लोग मानते थे। फिर कॉपरनिकस आते हैं और कॉपरनिकस ने चैलेंज करा। पॉलिश साइंटिस्ट थे कॉपरनिकस, पोलैंड के थे, और ये क्या कहते हैं कि भाई ये जो आइडिया है ना तुम्हारा कि अर्थ बीच में है बाकी उसके आसपास है, ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, this is totally wrong. So this was known as the heliocentric theory. ये कहते हैं the earth and other planets orbits the sun, यानी कि सन की चारों तरफ ऑर्बिट कौन करता है, बाकी के प्लैनेट्स, ना कि बीच में सेंटर और बाकी उसके वो करेंगे। नो, सेंटर में अर्थ नहीं होगा, सेंटर में सन होगा और उसके अलावा चारों तरफ जो होंगे वो प्लैनेट्स होंगे। और उनको बहुत ज्यादा डर था कि भाई जो चर्च वाले लोग हैं वो उसको छोड़ेंगे नहीं, वो बोलेंगे भाई तू ये कैसे हमें गलत कह रहा है, दिस इज नॉट गुड। फिर उसके बाद क्या हुआ, इनकी जो थ्योरी थी इसको एक और साइंटिस्ट आया जिसका नाम था केपलर। वो कहते हैं showed that planets move in ellipsis around the sun expanding on Copernicus idea. ये कहते हैं कि जो प्लैनेट्स हैं वो इस तरीके से मूव करते हैं और सन बीच में होता है। तो केपलर ने भी इस चीज के आइडिया को आगे बढ़ाया, हीलियोसेंट्रिक मॉडल को। फिर गैलीलियो गैली आते हैं, इन्होंने बत, इन्होंने बताया कि भाई reinforce the concept of a dynamic and constantly moving earth. ये कहते हैं जो हमारा अर्थ है वो डायनेमिक है, मूव हो रहा है लगातार, presenting evidence that contradicted the notion of a static earth. पहले लोग ये मानते थे जो अर्थ है वो स्टेटिक है, यानी कि हिलता नहीं है, लेकिन गैलीलियो कहते हैं जो अर्थ है वो डायनेमिक है, वो लगातार मूव हो रहा है। मूव हो रहा है तो इट मींस भाई वो सेंटर में नहीं है ना, वो मूव हो रहा है, मूवेबल है, मींस हीलियोसेंट्रिक मॉडल है। अब इससे क्या होता है, इंपैक्ट क्या पड़ता है, shifted the view from earth being un uniquely sinful to being part of a natural universal system. पहले लोग मानते थे ना कि बहुत पाप से भरा हुआ है, हेवन इसके चारों तरफ घूमता है, वो चीजें अब खत्म हो गई। और question the rigid heaven and earth divide bridging it with scientific reasoning. अब लोगों ने क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि ये जो आप कह रहे हो कि अर्थ और हेवन के बीच का एक रास्ता है जो चर्च से होते जाता है और हेवन चारों तरफ होता है, अर्थ घूमता है और मतलब अर्थ सेंटर में रहता है, अब लोगों ने क्वेश्चन मार्क लगाना स्टार्ट कर दिया। फिर आता है Newton, Newton theory of gravitation. आपने पढ़ा होगा न्यूटन ने ग्रेविटी की थ्योरी दी थी। इन्होंने बोला कि भाई solidified the scientific revolution with the concept of gravity. इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया ग्रेविटी का, एक्सप्लेन किया जो प्लैनेट्स हैं वो मोशन में रहते हैं, and marked a peak in this shift. और बहुत इंपॉर्टेंट इनका रोल है जब वो कहते हैं establishing a new understanding of earth's place in the universe. ये कहते हैं कि भाई जो प्लैनेट्स हैं वो मोशन में रहते हैं, ठीक है, और अर्थ के बारे में भी इन्होंने बहुत कुछ बताया। और ये मतलब कहीं ना कहीं दो तीन जो साइंटिस्ट हैं इन्हीं की वजह से हीलियोसेंट्रिक मॉडल को आज सही माना जाता है। Scientific revolution and Galileo's perspective. अब गैलीलियोस को मतलब गैलीलियो जो है उनको थोड़ा और समझते हैं। गैलीलियो ये कहते हैं, एम्फेसाइज करते हैं, जोर डालते हैं दैट द बाइबल, जो बाइबल है meant to guide people to heaven did not explain the working of the heaven. वो कहते हैं बाइबल बस गाइड करती है कि आप स्वर्ग में कैसे जाते हो, बाइबल ये नहीं बताती स्वर्ग में होता क्या है, कैसे क्या होता है। So knowledge begin to be based on observation. Galileo Galilei कहते हैं भाई आप ऑब्जर्व तो करो, एक्सपेरिमेंट करो, बताओ तो हेवन है किधर। आप सिर्फ विश्वास में मत जियो, आप एक्सपेरिमेंट करो, आप देखो ऐसा कुछ है भी या नहीं है। फिर एक्सपेरिमेंट का राइज हुआ तो धीरे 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 फिजिक्स की फील्ड में डेवलपमेंट हुआ, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एक्सपेरिमेंट होते गए होते गए होते गए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और आगे बढ़ी। तो यही जो टाइम था, यही जो अप्रोच थी, this is called the scientific revolution, जहां अलग-अलग साइंटिस्ट लोग आए और उन्होंने चेंजेस करे। European Renaissance and its interpretation, अभी हमारा टॉपिक है, इसको हम समझ लेते हैं कि इसमें क्या बताया जा रहा है। सो, जो रेनेसा नाम का जो एक टर्म है, उसका मतलब होता है rebirth of Greek and Roman ideas in the fourteen century. बार बार हमने पढ़ा ना, ग्रीक टेक्स्ट, रोमन टेक्स्ट को पढ़ो, वहां से नॉलेज लो, ग्रीक आर्किटेक्चर, रोमन आर्किटेक्चर को समझो, वहां से नॉलेज लो, ग्रीक और जो रोमन है उनकी पेंटिंग को समझो, वहां से नॉलेज लो। तो रीबर्थ हुआ ना एक तरीके से, पुनर्जन्म हो गया ग्रीक और रोमन आइडियाज का, तो this is called the Renaissance. ठीक है, फिर है the Renaissance is often depicted as a time. Renaissance का टाइम एक ऐसा टाइम था जहां क्रिएटिविटी बढ़ी, डायनामिज्म बढ़ा, लोगों में एक नया एक्सपेरिमेंट करना और पुराने बिलीफ्स पे क्वेश्चन मार्क करना, नॉलेज बढ़ना, ये सब हुआ। और जो मिडल एज का टाइम था जहां पे डेवलपमेंट नहीं हो रहा था, या उसके पहले जो डार्क एज का टाइम था जहां कल्चर में बहुत डिक्लाइन हो गया था, उसके बाद एक राइज देखने को मिलता है, एक रीबर्थ होता है। सो Europe बाकी जगहों से जब कनेक्ट होता है तो वो कैसे होता है? एक तो नई नई नेविगेशन की टेक्निक्स आई जिससे कि लोग ट्रैवल करने लगे, यूरोपियंस लोग इधर उधर ट्रैवल करते थे, तो इनका क्या है भाई, कल्चर हर जगह से ये लोग सीख रहे थे। इसके अलावा जो इस्लाम वाले लोग हैं वो भी अपना एक्सपेंशन कर रहे थे, एंड द मंगोल्स जो होते थे वो भी भाई लड़ाई झगड़ा करते रहते थे। तो कहीं ना कहीं एशिया, नॉर्थ अफ्रीका जुड़ा हुआ था Europe के साथ में, ट्रेड की वजह से, लर्निंग की वजह से, पढ़ाई करने लोग आते थे इधर उधर, तो Europe कनेक्टेड था, लिंक्ड था बाकी जगहों से। सो जो साइंटिफिक रेवोल्यूशन है और जो रेनेसा है, ये मिलकर क्या करता है, ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंटेशन, ये दो वर्ड्स याद रखना, इसके ऊपर ज्यादा फोकस हुआ इस पूरे टाइम पीरियड में। और अब दुनिया जो है वो थोड़ी सी चर्च की दुनिया से बाहर निकलकर सेक्युलर पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों को देखने लगी। बस चर्च में बाइबल में जो लिखा है वही मत मानो, जो असलियत है उसको भी समझो, एक्सप्लोर करो। So this era bridged scientific knowledge with public life. तो इस एरा में लोगों ने साइंस को समझा, रियलिटी को समझा और अंधकार के चश्मे से अपनी नजरें हटाई, और एक कल्चर डेवलप हुआ लर्निंग का, एक्सपेरिमेंट्स का। एडिशनली Europe जो है आप कह सकते हो पूरी दुनिया के साथ इंटरकनेक्टेड हो गया और बहुत अलग-अलग जगहों पे जो है Europe के अंदर लोग आज भी पढ़ने जाते हैं अलग-अलग जगहों से। सो ये जो चेंजेस हैं इससे क्या है, आज की जो हमारी मॉडर्न साइंस है उसका डेवलपमेंट हुआ, एक फाउंडेशन बने। यही यही तो चेंजेस हैं जिनसे आज हम साइंस में इतना सब पढ़ रहे हैं। इंडिविजुअल राइट्स के टॉपिक यहीं से आए, नेशनल आइडेंटिटी, सिटीजनशिप, ये सारे ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये रेनेसा टाइम से तो आए हैं। तो Europe का जो सोशल और कल्चरल जो ये जितना भी है ताना बाना, वो यहीं से ही फाउंडेशन है उसकी, रेनेसा पीरियड से। सो ये जो पीरियड था इसमें हमें पता चला ह्यूमंस के अंदर जो एबिलिटी है अपनी नॉलेज को एक्सपेंड करने की, उसको समझो। इंडिविजुअलिटी, आप अपने आप को कम मत समझो किसी से, आप रीजन पूछो हर चीज का, आप डिस्कवरी करो, आप जो है क्वेश्चन मार्क्स लगाओ, एक्सपेरिमेंट करो, ये चीजें हमें देखने को मिलती हैं। और इसी के साथ आज का हमारा चैप्टर खत्म होता है। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फीडबैक दें अपना कमेंट बॉक्स में, वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगली वीडियो में।